ख्रीस्त में मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज मार्च तीन 2022 राख बुध के बाद का बृहस्पतिवार है। चालीसी की अवधि में हमारी कलीसिया हमें विभिन्न पाठों से कई धार्मिक सत्यों की ओर हमारा ध्यान आकर्षित करती है। आज के पाठों से अपने जीवन के लिए हम लाभदायक शिक्षाएं प्राप्त कर सकते हैं। सुसमाचार में हमारे प्रभु यीशु हमसे कहते हैं, मनुष्य को इससे क्या लाभ यदि वह सारा संसार प्राप्त कर ले लेकिन अपनी आत्मा खो दे। दरअसल इस संसार में मनुष्य के जीवन का एकमात्र लक्ष्य है कि वह ईश्वर को प्रेम करे और उसकी सेवा करे और इस तरह अपनी आत्मा के लिए मुक्ति प्राप्त करे। और कोई दूसरा लक्ष्य नहीं है। ईश्वर ने हम में से प्रत्येक के लिए वरदान स्वरूप अनंत आत्मा दी है और यह ईश्वर की दृष्टि में मूल्यवान है। इसी की मुक्ति के लिए, इसे स्वर्ग में ले जाने के लिए हमारे प्रभु यीशु ने बहुत दुख उठाया। वह नेताओं, महायाजकों और शास्त्रियों के द्वारा ठुकराया गया और मार डाला गया और तीसरे दिन जी उठा। इस तरह हमारे प्रभु ने पाप पर विजय पाकर हमारी आत्मा को स्वर्ग जाने के लायक बनाया, लेकिन अपने को और अपनी आत्मा को स्वर्ग में पहुंचाने के लिए मनुष्य को सांसारिक मोह माया को त्यागना पड़ता है। आदि पाप के कलंक के कारण मनुष्य स्वभावतः धन संपत्ति, मान मर्यादा और अधिकार अहंकार की ओर इतना अधिक आकर्षित होता है कि उसे जीवन और मरण और भलाई और बुराई में अंतर ही नहीं दिखता है। उसकी मति मारी जाती है, वह अपना विवेक खो बैठता है। इसलिए आज के पहले पाठ में इस्राएलियों को ईश्वर की आज्ञाओं, विधियों और नियमों को देते हुए मूसा कहता है, आज मैं तुम लोगों के सामने जीवन और मरण, भलाई और बुराई दोनों रख रहा हूँ। वास्तव में ये आज्ञाएं, विधियां और नियम मनुष्य के लिए अनंत जीवन और अनंत भलाई है। जो इनका पालन करेगा उसे ईश्वर आशीर्वाद प्रदान करेगा। जो इनका पालन नहीं करेगा वह बुराई के पंख में फंसकर मृत्यु में नष्ट हो जाएगा।
प्रिय भाई और बहनों, आज हम ईश्वर को धन्यवाद दें कि उसने अपनी अनुकंपा और करुणा में हमारी अनंत मुक्ति के लिए अपने इकलौते पुत्र को इस धरती पर भेजा, जिसने मानव जाति के पापों की क्षमा के लिए अपने को क्रूस पर बलिदान चढ़ाया, हमें पाप से मुक्ति देकर स्वर्ग के लायक बनाया। अब हमारा कर्तव्य है कि हम बुराई और आत्मिक मृत्यु से बचने के लिए और भलाई और अनंत जीवन को प्राप्त करने के लिए ईश्वर की आज्ञाओं, विधियों और नियमों का पालन करें। चालीसे की अवधि में चलिए हम त्याग तपस्या करें, विनती प्रार्थना करें, प्रभु के वचन को सुने सुनाएं और उन पर मनन चिंतन करें, बुराई और पाप से प्रायश्चित करें और मन परिवर्तन करें। हम प्रभु यीशु के वचन को याद करें। वह कहते हैं, जो मेरा अनुसरण करना चाहता है वह आत्मत्याग करे और प्रतिदिन अपना क्रूस उठाकर मेरा अनुसरण करे। ईश्वर की कृपा आप सबों पर बनी रहे। आमीन।